दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। मैंने अभी अभी देखा है kotigobba 3 का ट्रेलर, और ये ट्रेलर देखने के बाद मैं आपसे Kichcha Sudeep के बारे में एक ही बात कहना चाहता हूँ, the con man is back. ये बात कोटिगोबा 2 मैंने 2017 में देखी थी, तब मैं 10th में था, और वो फिल्म, आय हाय क्या फिल्म थी, क्या इमोशंस थे, क्या डायलॉग्स थे Kichcha Sudeep के यार। उसका ही रिक्रिएट करना काफ़ी मुश्किल तो है, लेकिन देखना यह है कि उनका फिल्म कैसी जाएगी। पहले बात करता हूँ ट्रेलर की, तो ट्रेलर में आपको एक्शन, इमोशंस, डायलॉग्स, सस्पेंस सब कुछ एक ही में देखने को मिल रहा है, एक ही फिल्म में। ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। वो कॉनमैन वाला थीम उसको रिक्रिएट किया गया है कोटिगोबा 2 वाले को। जब आप देखोगे ट्रेलर तो आपको पता चलेगा। वो डायलॉग्स, Kichcha Sudeep के डायलॉग्स देखो यार, बादशाह Kichcha Sudeep उन्हें क्यों कहा जाता है ये ट्रेलर से ही पता चल जाएगा। दूसरी चीज़, नवाब शाह का वो ईविल कैरेक्टर देखो, Ravishankar का कॉमेडी वाला कैरेक्टर देखो, जबकि मुझे तो हैरानी इस बात की है कि वो हमेशा से ही वो बहुत ही इंटेंसफुल कैरेक्टर करते आए हैं अपनी फिल्म्स में, लेकिन यहाँ कॉमेडी वाला सीन मुझे उनका यहाँ दिख रहा है Ravishankar का। उसके बाद Aftab Shivadasani आपको यहाँ नजर आएंगे, जो एकदम फ्लॉप हीरो हो चुके हैं बॉलीवुड के, वो यहाँ आपको अपना मैजिक रिक्रिएट करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ओवरऑल ज़बरदस्त डायलॉग है, ज़बरदस्त ट्रेलर की एडिटिंग है, और हाँ, जितने भी एक्टर्स आपने यहाँ लिए गए हैं, कार्तिक सर के द्वारा जो डायरेक्टर हैं इस फिल्म के, उन्होंने तो ज़बरदस्त भाई कर दिया है यहाँ। पावर पैक्ड ट्रेलर लगा यार। Kichcha Sudeep के एक्सप्रेशंस, नवाब शाह का वो ईवल कैरेक्टर, हर चीज़ मुझे बढ़िया लगी। नवाब शाह यहाँ पे एक डायलॉग कहते हुए नजर आ रहे हैं कि इस दुनिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ह्यूमन पॉपुलेशन। आय हाय हाय हाय, the biggest problem of this world is human population, वो ये कहते हुए नजर आ रहे हैं। क्या डायलॉग बोला यार, वो इंटेंसिटी, वो पावरफुल पैक्ड आप डायलॉग सुनो, वो एक्सप्रेशंस देखो नवाब शाह के। उसके बाद हीरोइन का नाम आता है MadonnaSebastien, जो तमिल सिनेमा की मोस्ट लव्ड सिंगर हैं, और इन्होंने कमन फिल्म में भी विजय सेतुपति के साथ काम किया था, वो ही यहाँ पे फीमेल लीड में नज़र आएंगी यार। उनका रोल, उनकी स्वीटनेस, उनकी आईज, उनके एक्सप्रेशंस देखो यार, ज़बरदस्त लगेंगे, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। तो overall trailer is amazing. Trailer में बैकग्राउंड म्यूजिक, ट्रेलर में जो कोटिगोबा का जो मेन थीम है उसको दिखाना, वो जो मैजिक रिक्रिएट किया गया है कोटिगोबा 2 का, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो ओवरऑल ट्रेलर इज अमेजिंग। अगर आपने देखा है kotigobba 3 का ट्रेलर तो बताइएगा ज़रूर आपको कैसा लगा।